नमस्कार, आप देख रहे हैं City Post live और मैं हूं आपके साथ आर्या चतुर्वेदी। लोकसभा चुनाव के लिए Congress ने अपना घोषणा पत्र जारी कर दिया है। बता दें कि पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी और सोनिया गांधी साथ में पूर्व पीएम मनमोहन सिंह व पार्टी के सभी बड़े नेताओं की मौजूदगी में यह घोषणा पत्र जारी किया गया है। पार्टी ने इस घोषणा पत्र को जन आवाज नाम दिया है। साथ ही इसके कवर पर लिखा है कि हम निभाएंगे। बता दें कि घोषणा पत्र जारी करने के बाद पीएम की उम्मीदवारी को लेकर राहुल गांधी ने कहा कि आज देश में मेन मुद्दा किसानों का है, रोजगार का है। इसमें जीएसटी न्याय योजना की काफी अहम भूमिका हो जाएगी। उन्होंने कहा कि मैं सिर्फ अपनी बात करता हूं, ये देश के ऊपर है कि वो क्या सोचते हैं। राहुल गांधी ने कहा कि इस चुनाव का नैरेटिव सेट हो गया है जो गरीब और रोजगार पर निर्भर है। इसके साथ ही राहुल गांधी ने कहा कि पीएम मोदी मनरेगा का मजाक बनाते थे और इसे सबसे बेकार योजना कहते थे। आज हर कोई जानता है कि इसने देश की कितनी मदद की। घोषणा पत्र जारी करने के बाद Congress अध्यक्ष राहुल गांधी ने कहा कि इस घोषणा पत्र में 5 थीम रखी गई हैं। बता दें कि इस घोषणा का सबसे पहला कदम है न्याय देना। पीएम मोदी ने लोगों को 15 लाख देने का वादा किया था, लेकिन वो झूठा निकला। इसके बाद मैंने पार्टी नेताओं से कहा कि इसके सच्चाई सामने लेकर आएं। सारी चीजें समझने के बाद हमने गरीबों के लिए न्याय योजना बनाई है। इसमें हम गरीब तबके के 20% लोगों को 72,000 सालाना देंगे। दूसरा कदम है देश के युवाओं को रोजगार। 22 लाख सरकारी योजनाएं खाली पड़ी हैं, जिन्हें Congress सत्ता में आते ही भर देगी। देश में 10 लाख पंचायतों में युवाओं को रोजगार देंगे। व्यापार करने वालों के लिए 3 साल तक युवाओं को रोजगार के लिए किसी से भी अनुमति लेने की जरूरत नहीं है। साथ ही मनरेगा में काम करने के दिन 100 से 150 किए जाएंगे। तो वहीं राहुल ने कहा कि तीसरा कदम है किसानों के लिए। देश के 5 राज्यों में सरकार बनने के बाद हमने किसानों का कर्ज माफ किया है। किसानों के लिए हमने 2 बड़ी चीजें सोची हैं। किसानों के लिए सेपरेट बजट होना चाहिए। वहीं नीरव मोदी जैसे लोग लोन लेकर भाग जाते हैं, जबकि किसान लोन नहीं चुकाता तो उसे जेल में डाल दिया जाता है। हमने तय किया है कि हम उसे आपराधिक मामला नहीं मानेंगे। चौथा कदम बताते हुए राहुल ने कहा कि हम शिक्षा और स्वास्थ्य पर ध्यान देंगे। इसके तहत जीडीपी का 6% पैसा देश की शिक्षा में दिया जाएगा। मोदी सरकार ने उसे कम किया है। स्वास्थ्य के मामले में सरकार स्कीम लाई है जिसका लक्ष्य देश के इंश्योरेंस वालों को पैसा देना है। हम इस पर भरोसा नहीं करते, इसलिए हमारा फोकस सरकारी अस्पतालों को बेहतर करने का रह गया। इसलिए हमारा फोकस सरकारी अस्पतालों को बेहतर करने पर रहेगा। और पांचवा कदम, देश की सुरक्षा के मामले में Congress का रिकॉर्ड आपको मालूम है। कश्मीर में आतंकवाद से मौतें बढ़ रही हैं। बता दें कि पूर्व पीएम मनमोहन सिंह ने कहा कि यह घोषणा पत्र देश के लाखों लोगों से चर्चा करने के बाद बनाया गया है। Congress के लिए आज का दिन ऐतिहासिक है। यह घोषणा पत्र लोगों की उम्मीद को पूरा करने वाला है। घोषणा पत्र में दलितों और अल्पसंख्यकों का पूरा ख्याल रखा गया है। फिलहाल अब तक के लिए इतना ही। लगातार देश दुनिया की छोटी बड़ी खबरों से रूबरू होने के लिए डाउनलोड करें city post live mobile app.